Hello everyone and welcome to DSGuruji. Rajasthan police constable और PATWARI के लिए प्राचीन इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों को शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे प्राचीन इतिहास के एक बहुत ही महत्वपूर्ण काल को, वो काल था गुप्त काल, जो मौर्य काल के पश्चात स्टार्ट हुआ। इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में करेंगे। इतिहास और राजस्थान जीके से जुड़ी बाकी जानकारी आप हमारे वेबसाइट से जान सकते हो। हमारी वेबसाइट है www.dsguruji.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों जानते हैं प्राचीन इतिहास में गुप्त काल के आगामी परीक्षाओं के लिए अति संभावित प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, कुमार संभवम महाकाव्य किस कवि ने लिखा था? दोस्तों कुमार संभवम महाकाव्य लिखा गया था कालिदास के द्वारा और यह गुप्त काल के समय में लिखा गया था। फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित था? तो दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय स्थित था बिहार में। सेकंड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था? दोस्तों वो व्यक्ति जो महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था, इनका समकालीन था और उनका नाम है आर्यभट्ट। ये गुप्त काल के समय में ही था। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। गुप्त शासकों की सरकारी दरबारी भाषा कौन सी थी? तो दोस्तों ये संस्कृत लैंग्वेज का यूज बहुत ही ज्यादा किया करते थे। फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था? तो दोस्तों गुप्त शासन का वह राजा था स्कंदगुप्त, जिसने हूणों पर भारत हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था। गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? तो दोस्तों गुप्त राज गुप्त राजवंश की सबसे फेमस चीज थी वहाँ का कला और स्थापत्य। वहाँ पर बहुत से साहित्य भी विकसित हुए थे उस समय में और कला के बहुत ही अच्छे नमूने और स्थापत्य भी बहुत अच्छा था, इसीलिए ये इसकी सबसे फेमस चीजें थी। अजंता कृतियाँ किसके संबंधित है? तो दोस्तों अजंता कृतियाँ संबंधित है गुप्त काल से। कवि कालिदास किसके राजकवि थे? दोस्तों कवि कालिदास राजकवि थे चंद्रगुप्त द्वितीय के, यानी कि विक्रमादित्य के। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अजंता चित्रकारी की विषय वस्तु निम्नलिखित में किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये संबंधित है वैष्णव मत से। थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा और ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जामिनेशन में आ भी चुका है। उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था वह कौन सा था? तो दोस्तों उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध था वो विश्वविद्यालय था नालंदा, जो गुप्त युग में इसको शुरू किया गया था, लेकिन ये बहुत ज्यादा फेमस हुआ था उत्तर गुप्त युग में। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। एरन अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो दोस्तों इनका संबंध है भानुगुप्त से। फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो दोस्तों ये भारत आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। ये क्वेश्चन भी बार बार एग्जामिनेशन में रिपीट होकर पूछा जाता है।
भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग था तो दोस्तों वो था गुप्त काल। फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। फाह्यान कहाँ का निवासी था? तो दोस्तों फाह्यान एक चीनी यात्री था। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। सेतुबंध का रचनाकार प्रवरसेन द्वितीय किस वंश का शासक था? तो दोस्तों प्रवरसेन जिस वंश का शासन था शासक था वो शासन था वाकाटक वंश का। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। मेहरौली स्थित लोह स्तंभ का निर्माण किस सदी में हुआ था? तो दोस्तों इसका निर्माण हुआ था चतुर्थ सदी में। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। इसके बाद अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारतीय इतिहास में सर्वाधिक स्वर्ण सिक्कों को प्रचलन किसने किया था? तो दोस्तों संपूर्ण भारतीय इतिहास में सबसे ज्यादा स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन हुआ था गुप्त काल में और इनका सबसे अधिक प्रचलन किया था गुप्त नरेशों ने। भारतीय इतिहास के सबसे प्राचीन सिक्के कौन से हैं? तो दोस्तों वो है आहत सिक्के, जो 607 शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। भारतीय इतिहास में सर्वप्रथम लेख युक्त सिक्के किसने चलाए थे? लेख युक्त यानी उसमें नरेश का चित्र या नाम उल्लेख हुआ रहता था, वह सिक्के चलाए थे इंडो ग्रीक नरेशों ने। अगला अपना प्रश्न है, कांच किस गुप्त नरेश का दूसरा नाम है? दोस्तों कांच जिस गुप्त नरेश का दूसरा नाम है वो है समुद्रगुप्त। चीनी यात्री फाह्यान किस नरेश के काल में भारत आया था? तो दोस्तों वो थे चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। चीनी भाषा में फाह्यान का अर्थ होता है धर्माचार्य, जो धर्म का आचरण करता हो। सर्वाधिक अभिलेख किस गुप्त नरेश के हैं? तो दोस्तों ये है कुमार गुप्त के। फोक्योकी का लेखक कौन है? तो दोस्तों फोक्योकी लिखा था फाह्यान ने। वसुबंधु नामक बौद्ध दार्शनिक को किस गुप्त नरेश को शरण दी थी? तो दोस्तों ये दी थी समुद्रगुप्त को। किस गुप्त नरेश के दरबार की शोभा नवरत्न थे? तो दोस्तों वो थे चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की दरबार की शोभा थे उनके नवरत्न। भारतीय इतिहास में कुल कितने नरेशों ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? तो दोस्तों टोटल चौदह नरेश ऐसे हुए थे जिन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। इसमें अंतिम यानी कि चौदहवां नरेश था हेमू विक्रमादित्य। कालिदास ने यमुना प्रिय एवं चिनाम सुख किसे बोला है? तो दोस्तों इन्होंने यमुना प्रिय काली मिर्च को बोला है और चिनाम सुख बोला है चीनी रेशम को। कायस्थों का सर्वप्रथम एक जाति के रूप में वर्णन कहाँ मिलता है? तो दोस्तों ये मिलता है एरण अभिलेख गुप्त काल में और ये क्वेश्चन पहले भी एग्जामिनेशन में आ चुका है। आर एस प्री दो हजार नौ के एग्जाम का ये क्वेश्चन है। गुप्त काल किसका पुनरुत्थान काल था? तो दोस्तों ये काल था ब्राह्मण धर्म एवं संस्कृत भाषा का। मंदिर निर्माण कला किस युग की देन है? तो दोस्तों ये देन है गुप्त काल की। गुप्त मूर्ति कला का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण क्या है? तो दोस्तों इसका उदाहरण है सारनाथ की बुद्ध प्रतिमा। महात्मा बुद्ध की प्रथम प्रतिमा किस शैली के अंतर्गत बनी थी? तो दोस्तों ये बनी थी पहली शताब्दी ईस्वी में मथुरा कला शैली के अंतर्गत ये बनी थी।
गुप्त काल का श्रेष्ठ मंदिर कौन सा है? तो दोस्तों श्रेष्ठ मंदिर है देवगढ़ झांसी का दशावतार विष्णु मंदिर। पुराण, रामायण व महाभारत को किस काल में अंतिम रूप प्रदान किया गया? तो दोस्तों ये किया गया था गुप्त काल में। अजंता महाराष्ट्र के गुप्तकालीन श्रेष्ठ गुफा चित्र, तो दोस्तों वो श्रेष्ठ गुफा चित्र है, गुफा नंबर गुफा संख्या 16 है और इसमें चित्र है मरणासन्न राजकुमारी का चित्र है और गुफा संख्या 17 में बुद्ध जन्म, महाभिनिष्क्रमण और महापरिनिर्वाण संबंधी चित्र एवं जातक कथाएं इसमें है। शून्य सिद्धांत व दशमलव प्रणाली की खोज किस युग की देन है? तो दोस्तों ये देन है गुप्त काल की। शून्यवाद के सिद्धांत के प्रवर्तक है आर्यभट्ट, जिसके बारे में आप सभी को मालूम होगा। तो दोस्तों ये थे प्राचीन इतिहास में गुप्त काल से जुड़े आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपका वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much, thanks for watching.